श्रीराम जन्रों भूमी की प्रान प्रतिष्ठा को लेकर पूरा देश उत्साहित है भवे मंदर के भूतल का निर्मान लगफ़क पूरा हो गया है वहीं तीन प्रमुख मूर्तिकारों की दुवारा राम लिला की तीन अलग-अलग मूर्तियों को तयार किया जा रहा है श्रीराम जन्रों भूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट प्रान प्रतिष्ठा की तयारियों में जुटा हुआ है भगवान राम की मूर्तिका निर्मान कहां तक पहुचा है इसको लेकर ट्रस्ट के महासचिव चंपत्राय ने जानकारी दी है भगवान राम के बाल रूप पांच वर्ष का बालक बाल रूप की पत्थर की खड़ी प्रतिमा चार फिट तीन इंच ये अयुद्या में तीन स्थानों पर बनाई जा रही है तीन कारिगर तीन अलग-अलग पत्थरों में बना रहे हैं भगवान जिस किसी के हाथ को स्विकार कर ले ये पत्थर की प्रतिमाएं लग-भग तयार है नभ्य प्रतिशक तक तयार है एक सप्ता का फिनिशिंग वर्क बाकी है इस विग्रह की प्रतिश्था मंदिर के ग्राउंड फ्लोर के गर्व ग्रह में हुनी है मंदिर का ग्राउंड फ्लोर लगभग तयार है गरव गरव पूरी तरह से तयार है इसलिए प्राव तो इस्था होने में कोई बाधा नहीं है ग्राउंड फ्लोर बहुत लंबा चौड़ा है इस पर जमीन में मार्बल का फ्लोरिंग कुछ हिस्सों में हो गया है कुछ हिस्सों में काम चल लगा है ये कोई महत्तु की बात नहीं है फ्लोर अगर नहीं भी बना तो भी गरव नहीं है तयार मुई प्राण प्रतिष्ठा के इस भव कारिक्रम में देश के कोने-कोने से चार हजार साधु संथ को बलाए जाने की तयारी है साधी कई देशों के प्रतिनिधी भी सैतिहा सिक्षन के गवाह बनेंगे प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर देश के कम से कम चार जार संत निमंत्रित किये जा रहा है सूचियां बन चुकी है अनेकों को वाटसेप पर जो इमेल देखते हैं उनको इमेल पर काफी बड़ी संख्या में बाई हैंड और अभी तक लगभग बत्चिस संतों को बाई पोस्ट सूचनाय प्रिशिद कर दी गई है दो तीन दिन में साथ सो आठ सो संतों को भी बाई पोस्ट समचर चले जाएंगे दो हजार ग्रेस्टों के नाम लिखे जा चुके है समाज जीवन के सभी यंग है खेल जगत है विज्ञानिक है सेनिक है प्रशाशन पुलिस के अधिकारी है जजेज है अधिवक्तागण है मीडिया हाॉसेज है उद्योग जगत है और कभी लेखक अन्य इतिहासकार साहितकार हुतात्मा परिवार बहुत सी अठारा प्रकर की केटेगोरीज है देश दुनिया के भारत के बाहर कोशिश की जा रही है पचास देशों से एक एक रिपर्जेंटिटिव जरूर आ जाए गौर्धलब है कि राममंदर की प्राणप्रतिष्ठा का कारिक्रम 22 जनवरी 2024 को होगा ऐसे में राममंदर का निर्मान कारिय जोरों से चल रहा है मंदर परिसर में करीब 32 मजदूर दिन रात काम कर मंदर को खुपसुरत रूप दे रहे है गविग्रह तयार हो चुका है वही रामनला का विग्रह पूर्णता की ओर है